मुंबई में एक और मोबाईल चौर चड़ा पुलिस के हथे। वड़ाला रेल्वेश पुलिस ने किया मोबाईल चौर को गिरवतार. यह चौर बहुते शातिर बताय चा रहा है। कई दिनों से मुंबई पुलिस की आखों में धूल जोंक रहा था। बहरहाल अब यह मोबाइल चोर है पुलिस के शिकंजे में जिसके चलते वडाला रेलवे पुलिस ने की एक प्रेस कॉन्फरेंस जिसमें उन्होंने मोबाइल चोर के कारणामों का किया परदाफाश मुंबाई से दव बोईस के लिए नीतु सिंग और शफिक साथ विलकर की रिपोर्ट सुबह साड़े नौ बजे मुझे फोन आया माहिम से कि एक आरोपी को पकड़ा हुआ है ऐसे मोबाइल पर भटका मारते हुए तो पकड़े बाद मैं तुरंत मैं मेरे हवलदार पाटिल मंगे साड़वी और बाबर ऐसे हम लोग मिलके जीप से हम लोग वहाँ पे माहिम स्टेशन गए तो माहिम स्टेशन पे वो आरोपी को पुलीस हवलदार ने पकड़ के रखा था और रखते ही मैंने उनको इंक्व से था सर आपको किसी नॉर्मल बंदे ने किया था या पूलीस स्टाफ रहता है वह स्टाफ ने वहां से फोन किया कि साव ऐसा पकड़ा है हमारे आखेले की बस की बात ने तकलिफ दे रहा है तो इसकी वज़े से मैं और मेरा स्टाफ यहां से जीप से गए हम लोग तो सर क् पोलिस आयुक्त स्री रविंद्र शेंगाउकर साब और DCP मकांदार और ACP पार्टी लिंग से फोन पे बात हुई तो बात करने बाद हमारे कमिशनर साब ने बोला कि जो 16 तारिक से लेके अभी तक ऑफेंसे रजिस्टर हैं उसका और आरोपी का और नन एक सरी का दिख रहा है तो ज़रा आप कस के इंकोरी करो और इंकोरी करने के लिए मुझे आदेश दिया गया तो सर कुछ इस दौरान पता चला उसके घर से किसी से कुछ बात हो पर ही कुछ मिला नहीं उसके घर से तो पहले हमने जो रजिस्टर ओफेंस किया, ओफेंस रजिस्टर करने के बाद फिर कोट लेके गए, कोट लाने के बाद तीन दिन की PC मिली, फिर PC के इंक्वाइरी में पोलिस कस्टडी इंक्वाइरी में मालूम पड़ा कि इसने 16 तारिक से लेके 20 तारिक जितने ओफेंस किये थे, ओफेंस इसी ने किये थे, और एक किंग सरकल में सुबह साड़े पांच, साव पांच बज़े एक लैप्टॉप इसने चुराया, इंक्वाइरी में ऐसे पता चला, तो फिर इसके बाद हम लोग उसके घर पे गए, और घर पे जाने के बाद पंच अलग एफायर दर्च की गई है, पहले से ही, और अभी और दो मॉबाइल आने बाकी हैं, दो मॉबाइल मिलते ही, फिर उनके उपर कलम बढ़ाने का 75 अंडर सेक्शन और बढ़ाया जाएगा, वो करवाई करेंगे.